प्रभु का वचन कहता है योहन के पहले पत्र अध्याय दो वाक्यांश सत्रह में, संसार और उसकी अभिलाषाएं दोनों मिटते जाते हैं, पर जो प्रभु के वचन पर चलता है वह सदा बना रहेगा। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, प्रभु के वचन को जानने के लिए, प्रभु की इच्छा को पहचानने के लिए इससे अच्छा माध्यम क्या हो सकता है कि हम प्रभु के वचन को पढ़ें, उसे जानें और उसे समझें। और इसी प्रभु के वचन को बढ़ावा देने के लिए हाजिर है हमारा ये show. Welcome to National Family Bible Quiz, which is organized by Atmadarshan T V, Uttar Bharat की आत्मीय धड़कन Atmadarshan, which is powered by Peter Claver Sisters and F C C Congregation Amla Province and co-powered by S V D Congregation I N C Province. तो मैं जानती हूँ फर्स्ट एपिसोड देखने के बाद आप लोग बहुत ही एक्साइटेड होंगे और दिल थाम के बैठे होंगे ये जानने के लिए कि हमारे नेक्स्ट एपिसोड में कौन से पार्टिसिपेंट्स आ रहे हैं और वो किस तरह परफॉर्म करते हैं। तो आइए जानते हैं आज के हमारे पार्टिसिपेंट्स कौन हैं। तो सबसे पहले मैं बुलाना चाहूंगी हमारी टीम मैथ्यू को, जो कि है हमारे इंदौर डायसिस मध्य प्रदेश से, from our Saint Francis Assisi Cathedral, Missus Philomena Antony को। जोरदार तालियों से उनका स्वागत कीजिए। अब मैं बुलाना चाहूंगी हमारी second team, that is team Mark को, जो कि है एक हस्बैंड वाइफ टीम और ये आए हैं Raigarh diocese Saint Peter's Church Orissa से। Let's welcome Mister Amosh Kumar Nayak and Missus Sindhu Amosh on the stage. Please put your hands together for them. Now I would like to call our third team, Team Luke, जो कि है नंदानगर Parish, Indore, Madhya Pradesh से. And this is a team of novices. Uh, so मैं बुलाना चाहूँगी Sister Ellen Minch and Sister Roshni को. Please put your hands together for them. अब मैं बुलाना चाहूंगी हमारी आखिरी team, that is team Saint John को, जो कि आए हैं सेक्रेड हार्ट पैरिश बिलासपुर से, from Raipur diocese Chhattisgarh. Please welcome Mister Alok Kumar Paul.
और मैं तहे दिल से आप सभी का स्वागत करती हूँ जो इतने अलग अलग जगह से आए हैं हमारे शो में पार्टिसिपेट करने के लिए। और मैं जानती हूँ आप बहुत एक्साइटेड होंगे, पर साथ में थोड़ा नर्वसनेस भी होगा, थोड़ा डर भी होगा। तो कैसा लग रहा है आप लोगों को? लिटिल एक्साइटेड, लिटिल नर्वस है, थोड़ी नर्वसनेस बट ज़्यादा नहीं होनी चाहिए क्योंकि राउंड टू में भी आप यहाँ आ चुके हैं। हाँ, बट ये ज़रूर है कि इस बार हमारे राउंड थ्री में कुछ बहुत ही एक्साइटिंग राउंड्स होने वाले हैं हमारे एपिसोड में, एंड आपको खेलकर बहुत मज़ा आएगा, इस बात की मैं आपको गारंटी दे सकती हूँ। So all the very best to all of you. May the Holy Spirit be your guide and help you to answer all the questions correctly. So let me call upon our quiz master for today, who needs no introduction, the quiz master in the true sense in forming the questions. I call upon Father Preetam on the stage to continue the quiz for today.
तो अजीजों, प्यारे मित्रों, एक बार फिर से आप सबों का स्वागत है atmadarshan नेशनल फैमिली क्विज में। और आज के इस दूसरे एपिसोड में हमारे पास ये प्रतिभागी हैं, बिल्कुल उम्दा तैयारी के साथ आए हैं, दो महीने की तैयारी, और आज ये आज के इस एपिसोड में सामना करने वाले हैं बहुत ही बहुत ही दिलचस्प राउंड्स में। हम इन सबका स्वागत करते हैं, आप सबों का बहुत बहुत स्वागत। तो प्यारे प्रतिभागियों, आज के हमारे इस एपिसोड में हमारे पास चार राउंड्स हैं। पहला राउंड है आइडेंटिफाई the character, पहचानो कौन। आपको पहचान करना है बाइबल से संबंधित किसी व्यक्ति की। उस व्यक्ति के बारे में आपको चार अलग अलग क्लू दिए जाएंगे, आपको उन क्लूज से पहचानना है। पहले क्लू में यदि आपने जवाब दे दिया तो आपको मिलेगा ट्वेंटी पॉइंट्स, और यदि आपने गलत उत्तर दिया तो आपका होगा माइनस फाइव। और यदि आपको पहले क्लू में समझ में नहीं आ रहा है तो आप अगला क्लू मांग सकते हैं जवाब दिए बिना, तो आपका माइनस नहीं होगा। आप अगला क्लू मांगेंगे, अगले क्लू पे आपको मिलेगा पंद्रह और गलत उत्तर पे माइनस टेन। वैसे ही और अगला क्लू मांगेंगे तो थर्ड क्लू में आपको मिलेगा दस पॉइंट्स और गलत उत्तर पे आपको होगा माइनस फिफ्टीन। और चौथे क्लू में यदि आपने सही उत्तर दिया तो आपको जस्ट मिलेगा पांच पॉइंट्स और गलत उत्तर पे minus twenty. Maximum minus marks twenty है। आप लोगों की कोशिश यही रहे कि जब भी आपको उत्तर नहीं आए तो आप अगला क्लू मांग लें। ठीक है, हम ये राउंड शुरू करें। सो, हम शुरू करेंगे इस बार हमारा यह राउंड जॉन की तरफ से।
तो जोन का पहला प्रश्न जोन टीम के स्क्रीन पर दिखाया जाए। प्रेरितों ने उसको एक उपनाम दिया था जिसका अर्थ है सांत्वना पुत्र।
बरनाबस, यूसुफ, यूसुफ जिसका उपनाम बरनाबस उर्फ सांत्वना।
आप श्योर हैं?
जी,
आप अगला क्लू देखना नहीं चाहते हैं? उतने पक्के हैं आप? बिल्कुल। सो, ये लॉक कर दिया जाए ये आंसर, हम अगले क्लू नहीं दिखा रहे हैं और आंसर स्क्रीन पर डिस्प्ले किया जाए और आपका उत्तर बिल्कुल सही, और आपको इसके साथ मिलेंगे पूरे के पूरे बीस पॉइंट्स। कंग्रेचुलेशंस। इसके दूसरे क्लूज आपको दिखा देते हैं। दूसरा क्लू था लेवी वंश का था और जन्म कुप्रुस में हुआ था। तीसरा था जमीन बेच दिया और उसकी कीमत लाकर प्रेरितों के चरणों में अर्पित कर दी। और लास्ट था पौलुस के साथ मतभेद होने के कारण उसने उनसे अलग हो गया था। यह हमें मिलता है प्रेरित चरित पंद्रह उनचालीस में। Very good, well played.
thank you.
आगे बढ़ते हैं हम टीम लूक की तरफ, और टीम लूक में हमारे साथ यहाँ पर प्रतिभागी हैं, एकदम यूनिफॉर्म में आए हैं और मुस्कुरा रहे हैं। तो उनका सवाल उनके स्क्रीन पे पहला क्लू दिखाया जाए उनको। एक महत्वपूर्ण आराधनालय का नेता था। कौन? एक महत्वपूर्ण आराधनालय का नेता था। He was an official of the synagogue. Answer नहीं करना है तो अगला क्लू ले सकते हो। Next clue, next clue screen पे दिखाया जाए। यीशु ने उसके और उसकी पत्नी के तीन शिष्यों के सामने एक बड़ा चमत्कार किया। वो कौन था सभागृह का व्यक्ति जिनकी पत्नी और शिष्यों के सामने यीशु ने बड़ा चमत्कार किया, तीन शिष्यों के सामने?
Next clue.
Okay, अगला क्लू दिया जाता है आपको। समस्या यह थी कि उसकी बारह साल की बेटी बीमार थी। सभागृह का अधिकारी शिष्य, तीन शिष्यों के सामने बड़ा चमत्कार हुआ, उसकी बारह साल की बेटी बीमार थी।
अगला क्लू, चौथा क्लू है आपके लिए, तालिथा कुम। अब तो पिक्चर बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। पूरी घटना का वर्णन इन चार क्लू में हो गया है। उस व्यक्ति का नाम बताना है। आपने कोई उत्तर नहीं दिया हालांकि, और इसलिए आपका हो जाता है माइनस ट्वेंटी। और हम पूछना चाहेंगे, हालांकि पास नहीं हो रहा है, लेकिन आपसे पूछना चाहेंगे कि आप आ, किसी को उत्तर पता है?
Jairus, उसकी बेटी
Jairus is correct answer, good. ठीक है, तो अगला सवाल आपसे ही कर लिया जाता है। अगले प्रश्न का क्लू आपकी स्क्रीन पर, पिता लेकिन पिता नहीं। ऐसा कौन सा कैरेक्टर है बाइबल में जो पिता है लेकिन पिता नहीं है? नेक्स्ट क्लू के लिए जाना चाह रहे हैं ये, और इनको अगला क्लू दिया जाता है कि इनके पूर्वज दाऊद के वंश के थे। शायद स्थिति अभी क्लियर हो रही है।
जोसेफ,
और दूसरे क्लू में उन्होंने उत्तर दिया है जोसेफ, और उनका उत्तर बिल्कुल सही है। कंग्रेचुलेशंस, आपने सही जवाब दिया और आपको मिलते हैं पंद्रह पॉइंट्स। बधाई हो। उसमें अगला क्लू, हालांकि आपकी जिज्ञासा के लिए बता देता हूं कि अगला क्लू था वह धर्मी था, और आखिरी क्लू था उनके पिता का नाम याकूब था, और वो है जोसेफ
धर्मपिता, धर्मपिता।
या जोसेफ। आखिरी सवाल इस राउंड का टीम मैथ्यू के लिए। आंटी जी वहां से मुस्कुराते हुए हमारे प्रश्न का स्वागत कर रही हैं, और आपके सवाल का पहला क्लू आपकी स्क्रीन पर, कैसरिया में इटालियन पलटन का शतपति कौन था? कैसरिया में इटालियन पलटन का शतपति।
कार्नेलियस।
आपको क्लू नहीं चाहिए, आपको पता है कर्नेलियस ही है,
पता है।
पक्का पता है? बीस मार्क्स चाहिए, ठीक है, हम इन्हें बीस मार्क्स दे देते हैं क्योंकि Cornelius is correct answer. Congratulations, well played. और इसी के साथ हमारा यह राउंड, पहला राउंड यहाँ पर समाप्त होता है, और मैं निवेदन करता हूं आरती जी से कि वे हमारे इस राउंड का स्कोर अपने ऑडियंस को और हमारे प्रतिभागियों को बताएं।
At the end of round one, team Matthew का स्कोर है ट्वेंटी, सेंट मार्क का स्कोर है फिफ्टीन, सेंट लूक का स्कोर है minus twenty and Saint John का स्कोर है ट्वेंटी पॉइंट्स।
तो अजीजों, फिर एक बार आप सबका स्वागत है हमारे दूसरे राउंड में। और दूसरा राउंड बड़ा ही दिलचस्प है। आपके सामने यहाँ पर एक व्हील रखा हुआ है और आपके स्क्रीन के नीचे एक स्विच दिया हुआ है। वहाँ पर जो बजर वाला स्विच है उसको यदि आप दबाएंगे तो व्हील घूमेगा, व्हील घूमेगा और आपकी किस्मत खोलेगा। आपकी किस्मत में जो सवाल है वो आपसे ये व्हील डिसाइड करेगा और वही आपसे पूछा जाएगा। तो हम सीधे जाते हैं इस राउंड की ओर। इसके कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं, आपको बता देता हूं कि यदि आपने व्हील घुमाया, जो प्रश्न आपके पास आए, सही जवाब दिया तो आपको मिलेंगे बीस पॉइंट्स। इसमें कोई माइनस मार्किंग नहीं है। ये एक बड़ी सांत्वना की बात है, बहुत राहत की बात है आप लोगों के लिए। और यहाँ पर एक जैकपॉट क्वेश्चन है, यानी वो नाइन्थ क्वेश्चन जैकपॉट वाला यदि आया तो आपको मिलेंगे तीस पॉइंट्स। तो आप मैक्सिमम यहाँ पर कमा सकते हैं। पास भी होगा ये, आपको नहीं आया तो आपका पड़ोसी, आपके कोई भी साथी इसका जवाब देंगे, उनको मिलेंगे सिर्फ दस पॉइंट्स। ठीक है, रूल्स क्लियर है? हम जाएं इस राउंड की ओर। ठीक है, इस बार स्टार्ट करेंगे टीम मैथ्यू की तरफ से। और मैथ्यू, आप अपना सवाल व्हील से पूछ लीजिए, कौन सा देना चाहते हैं आपको। और धीरे धीरे व्हील रुक गया है और प्रश्न है आपका नंबर टू, प्रश्न नंबर टू। तो आपकी स्क्रीन पे यह दूसरे नंबर का सवाल आपका, ईश्वर ने चाहा कि उनमें सब प्रकार की डैश हो। ईश्वर ने चाहा कि उनमें सब प्रकार की डैश हो। आपको खाली स्थान भरना है।
प्रकार की शुद्धता हो।
ओके, रॉन्ग आंसर, पास किया जाएगा मार्क की तरफ। ईश्वर ने चाहा कि उनमें सब प्रकार की डैश हो। In English, God willed that in him there will be dash. Question is passed to Luke. ईश्वर ने चाहा कि उनमें सब प्रकार की डैश हो। Okay, time out. तो टीम लूक के पास भी इसका जवाब नहीं है। हम जवाब पूछेंगे टीम जोन से। आपको पता है इसका जवाब?
परिपूर्णता।
परिपूर्णता। एंड परिपूर्णता is the correct answer. आपको बधाई हो, आपको मिलते हैं दस पॉइंट्स। और उसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं टीम मार्क की तरफ। टीम मार्क, अपना स्विच दबाकर व्हील घुमाइए और अपना सवाल लीजिए।
और आपका व्हील घूम के स्पीड स्लो होते होते आपका भाग्य निर्धारित कर रही है। आपकी किस्मत में कौन सा सवाल है? क्वेश्चन नंबर सेवन। और क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर। एलिजाबेथ ने कितने महीने तक अपने को यह कहते हुए छिपाए रखा कि यह प्रभु का वरदान है, उसने समाज में मेरा कलंक दूर करने की कृपा की है?
Six months.
Six months आपका जवाब है सिक्स मंथ्स, और six months is wrong answer. हम टीम लूक से पूछना चाहेंगे, क्या आपको इसका जवाब मालूम है?
Four month.
Four months also is a wrong answer.
Five month.
Five months correct उत्तर है, फाइव मंथ्स। एलिजाबेथ ने पांच महीने तक छिपाए रखा। आपको एक बार फिर से बधाई, आपने इस राउंड में अपना सवाल मिलने से पहले ही बीस अंक कमा लिए हैं।
Thank you.
तो प्यारे दर्शकों, लकी व्हील के दो क्वेश्चंस हो चुके हैं और अब हम जाते हैं तीसरे सवाल की ओर। और तीसरा सवाल पूछा जाएगा टीम लूक से, और टीम लूक अपना व्हील घुमाइए और अपना सवाल लीजिए। आपका सवाल एट, थोड़ा सा और दबाते तो नाइन जैकपॉट मिल जाता। ठीक है, आठवां प्रश्न आपके लिए। जब यीशु ने रक्तस्राव से पीड़ित स्त्री को चंगा किया तो वह सभागृह के अधिकारी की बेटी को चंगा करने जा रहे थे। उस अधिकारी का नाम क्या था? ठीक है, आपने कोई जवाब नहीं दिया है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, माइनस मार्किंग नहीं है। आपसे ये सवाल पूछा जाएगा।
Jairus.
Jairus is correct answer.
क्योंकि इसके सारे क्लू मिल चुके थे हमको, फिर भी शायद थोड़ा ध्यान नहीं दिया। कोई बात नहीं, अगले राउंड्स में और आप अच्छे से पॉइंट्स कमा सकते हैं। आपका उत्तर सही है। लकी व्हील का चौथा सवाल लेने जा रहे हैं टीम जोन के अकेले खिलाड़ी, और उन्होंने बजर दबाया और व्हील घुमा। देखते हैं उनकी किस्मत में क्या आता है, जैकपॉट या और कोई दूसरा सवाल। व्हील रुकते हुए क्वेश्चन नंबर फोर, और ये रहा आपका प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। संत पौलुस अपनी कलीसिया को किस प्रकार से एक दूसरे का अभिवादन करने को कहते हैं? किस प्रकार का अभिवादन?
प्यार से, प्रेम से, प्यार से,
प्रेम से और प्यार से आप कह रहे हैं। संत पौलुस के अधिकतर पत्र इसी अभिवादन से अंत होते हैं। वे बार बार इस बात को कहते हैं कि कैसे अभिवादन करना चाहिए,
प्रेम के चुंबन से।
प्रेम के चुंबन से। आपका उत्तर गलत है। हम कोशिश करेंगे दूसरी टीम से। टीम मैथ्यू, आप बता पाएंगे इसका उत्तर?
चुंबन के द्वारा।
चुंबन के द्वारा।
अभिवादन।
हाँ, चुंबन के द्वारा अभिवादन। किस प्रकार का चुंबन?
गले।
हाँ, गले लगाना, लेकिन संत पौलुस किस प्रकार से उसको बोलते हैं? आपका उत्तर भी सही नहीं है। How does Saint Paul ask his church members to greet one another?
Peaceful kiss.
या आपका उत्तर सही है, शांति के चुंबन से, किस ऑफ पीस। तो सभी ने थोड़ा थोड़ा करके कोशिश किया, लेकिन क्लैरिटी नहीं थी। इन्होंने उसका सही उत्तर दिया है। आपको मिलते हैं टेन पॉइंट्स, बधाई हो। और अभी हम एंटी क्लॉकवाइज सवाल लेंगे। एक बार फिर से चांस मिलेगा टीम जोन को, और आप ले लीजिए अपना सवाल। और यह रहा आपका सवाल। तो आपके लिए आता है तीसरा सवाल, और यह है आपका तीसरा सवाल। थेसलनिकियों की कलीसिया में क्या अच्छी तरह फल फूल रहा था? वहां की कलीसिया में क्या अच्छी तरह से फल फूल रहा था?
विश्वास और भ्रातृ प्रेम।
विश्वास और भ्रातृ प्रेम। आपने बहुत अच्छे से अटेम्प्ट किया है और आपका उत्तर भी बिल्कुल सही है। आपको मिलते हैं बीस पॉइंट्स। विश्वास is correct answer. बधाई हो। तो टीम लूक, आपके लिए इस राउंड का ये दूसरा सवाल है और हम पूरी उम्मीद करते हैं कि आप इस बार अच्छा प्रश्न पाएंगे और उसका जवाब भी बेहतरीन देंगे। तो घुमाइए अपना व्हील और लीजिए अपना सवाल। तो आपके व्हील ने बोला है कि आपको मिलना चाहिए पांचवा सवाल, और ये रहा आपका पांचवा सवाल आपकी स्क्रीन पर। संत पौलुस के अनुसार हमारा निर्माण जिस भवन के रूप में हुआ वह किसकी नींव पर खड़ा है? कलीसिया रूपी भवन किसकी नींव पर खड़ा है? The church is founded on whom? और आपका टाइम समाप्त हुआ और ये सवाल आपके लिए आता है। The church is founded on whom? Who is the foundation of the church?
Christ, Jesus Christ.
Jesus Christ is wrong answer. Team Matthew, सवाल आपके लिए पास किया जाता है। कलीसिया रूपी भवन का निर्माण किसकी नींव पर हुआ है संत पौलुस के अनुसार? नहीं मालूम, किसी को भी नहीं मालूम। अभी टीम जोन की बारी है और टीम जोन, आप इसका उत्तर देने के लिए बिल्कुल बेताब नजर आ रहे हैं, तो बताइए इसका उत्तर क्या है?
प्रेरितों की नींव।
प्रेरितों की नींव पर। एफिशियंस के अध्याय दो में ये बात लिखी गई है। संत पौलुस कहते हैं कि कलीसिया रूपी भवन का निर्माण प्रेरितों की नींव पर हुआ है। तो टीम जोन, आप सबों के पॉइंट्स लिए जा रहे हो, अच्छी बात है, और बाकी सब भी बड़ी उदारता से आपको दे रहे हैं। आपने इस राउंड में बहुत सारे पॉइंट्स कमाए हैं, आपको मिलते हैं दस पॉइंट्स। और उसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं टीम मार्क की तरफ। टीम मार्क, अपना स्विच दबाकर व्हील घुमाइए और अपना सवाल लीजिए। आपने बहुत लंबा घुमाया है, हो सकता है जैकपॉट पे आकर रुकेगा।
ओके, तो टीम मार्क, आपके लंबा स्विच दबाने का फायदा जरूर मिला है आपको। जैकपॉट थर्टी पॉइंट्स का क्वेश्चन मिला है और थर्टी पॉइंट्स का क्वेश्चन आपके सामने हम ला रहे हैं। और क्वेश्चन आपका यह है, संत पौलुस रोमियो आठ पैंतीस में किन चीजों के बारे में कहते हैं जो हमें मसीह के प्रेम से वंचित नहीं कर सकती? बहुत सारी चीजें वहां पर संत पौलुस कहते हैं, कम से कम चार चीजों के नाम बताइए, वो क्या क्या चीजें हैं। Saint Paul in Romans eight thirty five he tells about uh, things which cannot separate us from the love of Christ. What are they? Mention at least four things.
Poverty, adversity,
दुख,
uh, sorrows.
कोई ताड़ना, प्रताड़ना।
ताड़ना। ओके ओके, आपके उत्तर सही है और आपको मिलता है जैकपॉट का फायदा थर्टी पॉइंट्स, माला माल हो गए आप, बधाई हो। और लकी व्हील का अंतिम सवाल लेने जा रहे हैं टीम मैथ्यू के खिलाड़ी, और ये उनका सवाल, वो व्हील घुमा रहे हैं, बहुत छोटा घुमाया है, देखते हैं कौन सा प्रश्न मिल रहा है इन्हें। तो टीम मैथ्यू ने अपना व्हील घुमाया है और एक बार फिर से टीम मैथ्यू को जैकपॉट मिल रहा है, क्योंकि उनका आठवां सवाल यहां पर आया है। हालांकि आठवां हो चुका है और हमारे नियम के अनुसार आठवें का अगला सवाल लिया जाता है जो कि जैकपॉट है, और आपकी भी किस्मत अच्छी है। तो जैकपॉट का सवाल आपका है, लाजरुस कहाँ का निवासी था?
बेथानिया का।
लाजरुस बेथानिया का निवासी था। तीस पॉइंट का सवाल है ये, सही जवाब दिया तो तीस मिलेंगे। Are you sure? पक्का पक्का? लाजरुस बेथानिया का निवासी था। अच्छा, लाजरुस के परिवार में और कौन कौन थे?
दोनों बहनें हैं उसकी, मार्था मार्था और मरियम।
उनका नाम क्या है? तब तो आप पक्के हैं शायद। तो आपका उत्तर बिल्कुल सही और आपको मिलते हैं तीस पॉइंट्स। आपने इस राउंड का अंत बहुत ही अच्छे से किया है, जैकपॉट के साथ सही जवाब देने के साथ ही। बधाई हो सबों को, बहुत अच्छे खेले, सब लोग अच्छे खेले और अगला राउंड और भी इंटरेस्टिंग है। तो इस राउंड में टीम जोन का बहुत ही उम्दा प्रदर्शन रहा है, उनको बहुत बहुत बधाई। और हम अब अगले राउंड की ओर जाते हैं। अगला राउंड है बजर राउंड।
आप सब वाकिफ हैं बजर राउंड से, आपको बजर दबाना है, लेकिन यहां पर पिछली बार से सवाल थोड़े अलग हैं। पहला सवाल आपका होगा, आपको एक चित्र दिखाया जाएगा और उससे संबंधित तीन प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। पहला तो है आपको पहचानना है कि वो कौन सी घटना है, दूसरा आपको ये बताना है कि यह घटना कौन सी जगह पर हुई, और तीसरा आपको बताना है कि पवित्र बाइबल में यह कहां पर है। ठीक है, तो इस राउंड का पहला सवाल बहुत ही सिंपल सवाल है, प्लेन सवाल है, उसका उत्तर भी बड़ा सिंपल ही होगा। सही जवाब देने पर बीस पॉइंट्स और गलत जवाब देने पर माइनस टेन। ओके, पहला सवाल आप सबकी स्क्रीन पर है। एफेसियों को लिखे पत्र अध्याय छह में संत पौलुस इस वचन को किसकी उपमा देते हैं? With whom does Saint Paul compare the word of God in? Okay, Saint John ने अपना बजर दबाया है, आप जवाब देंगे।
आत्मा की तलवार।
आत्मा की तलवार is perfectly correct answer and you get twenty points for this. तो बजर राउंड का पहले सवाल का जवाब टीम जोन ने दिया है और बीस अंक कमाए हैं। और हम दूसरे सवाल की ओर जाते हैं। दूसरा सवाल है, चित्र पहेली है, चित्र दिखाया जाएगा आपकी स्क्रीन पर और उससे संबंधित तीन प्रश्नों के जवाब आपको देने हैं। पहला है कि वो घटना क्या जो चित्र में दिखाई गई है, दूसरा है कि वो घटना किस जगह पर हुई है, और तीसरा पवित्र बाइबल में यह कहां पर दिया गया है। यदि आपने पहले सवाल का जवाब सही दिया तो आपको मिलेंगे दस पॉइंट्स, और यदि आपने उसका गलत जवाब दिया तो माइनस फाइव। और इसके बाद दो सवाल और जो हैं, ये किस जगह पर यह घटना हुई और बाइबल में कहां पर है, उसके पांच पांच पॉइंट्स रहेंगे। यहां पर गलत जवाब देने पर कोई माइनस मार्किंग नहीं है, ठीक है। तो आपको ये पॉइंट्स सही दिया तो मिल जाएंगे, नहीं दिया तो नहीं मिलेगा। क्लियर? ओके, कंप्यूटर जी इनके स्क्रीन पर दूसरा सवाल चित्र पहेली दिखाई जाए, और ये रहा चित्र आपका। और टीम मैथ्यू ने बजर दबाया है, उन्होंने पहचान लिया ये घटना क्या है। बताइए आंटी जी, कौन सा घटना है यहां?
साउल की। आ, आ, वो आ, वो जाते हुए यीशु आ, उनसे पूछते हैं कि तुम मुझे क्यों सता रहे हो।
साउल की क्या घटना है? ओके, उसके बाद क्या होता उसके साथ?
उसको दिखाई देना बंद हो जाता है।
ओके, और उसके बाद उस घटना का मुख्य वो क्या था, मुख्य उद्देश्य क्या था? प्रभु ने उसके साथ सारी हृदय परिवर्तन, हाँ, तो आपके पौलुस के हृदय परिवर्तन की घटना है ये।
उसका हृदय परिवर्तन करना, हृदय परिवर्तन करना।
आपने पहले सवाल का जवाब बिल्कुल सही दिया है। अब उससे संबंधित अगला सवाल है कि वो स्थान कौन सा था?
आ,
कहां जा रहा था वो?
बोलना नहीं आ रहा।
बोलना नहीं आ रहा है, कोशिश कीजिए।
दमा दमासुस नहीं, वो शब्द बोलना नहीं आ रहा है मुझे।
यस, बोलिए। ठीक है, एक बार फिर से बोलिए, करीब करीब सही है। आपने उसको इंग्लिश में पढ़ा है कि हिंदी में पढ़ा है?
हिंदी में पढ़ा है।
हिंदी में, लेकिन आप जो बोल रहे हो वो इंग्लिश में है। ठीक है, हम कंसीडर करेंगे इसको, क्योंकि स्थानों के नाम में प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है। डैमास्कस आप जो बोलना चाह रहे थे सही है, डैमास्कस या दमिश्क इन हिंदी।
हाँ,
दूसरा जवाब भी आपका सही है। अब तीसरा जवाब दीजिए आपकी, वो बाइबल में कहां से लिया गया है? ये घटना कहां पर है बाइबल में?
उसका प्रेरित चरित्र से।
प्रेरित चरित में। ओके, इतना तो सही है।
और अध्याय नौ।
अध्याय नौ में भी करेक्ट आंसर, और आपने एक एक पॉइंट पर कर करके आपने पूरे बीस पॉइंट कमा लिए हैं। आपको बहुत बहुत बधाई। उसी से मिलता जुलता अगला सवाल है बजर राउंड का। यहां पर वीडियो दिखाया जाएगा, वीडियो में एक घटना है, तो जो मार्क्स का जो नियम है सेम रहेगा, लेकिन पहला सवाल में आपको उस दृश्य को बताना है कि क्या दृश्य है, और अगले दो सवाल हम आपसे पूछेंगे। ठीक है, ओके। कंप्यूटर जी, इनके स्क्रीन पर वीडियो प्ले किया जाए। बहुत ही जल्दी, हार्डली फाइव सेकंड्स, और पहचान लिया है टीम मार्क ने कि यह घटना क्या है, और टीम मार्क हमें बताएगी आपने क्या देखा है उस अपनी स्क्रीन पर।
यीशु ने तूफान को बंद कर रहा है,
ईश्वर ने तूफान को बंद किया, आंधी को शांत करना। Stilling the storm is the correct answer. आपका पहला अटेम्प्ट सही है, दस पॉइंट मिल चुके हैं आपको। और अगला सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूं, और वो अगला सवाल इस वीडियो से संबंधित जो है वो ये है कि जब नाव डूबने को थी तब यीशु क्या कर रहे थे?
सो रहे थे।
यीशु सो रहे थे, सही उत्तर। और तीसरा सवाल आपके लिए, यह घटना किन किन सुसमाचारों में वर्णित है?
पहला तो मार्कुस में
मार्कुस में है,
और आ, शायद मैथ्यू में और लूक में भी है।
अब शायद बोलेंगे कि कंफर्म बोलेंगे?
आ, या कंफर्म है, ये
कंफर्म है, तो तीनों सुसमाचारों में है, I mean synoptics में तीनों में है, मत्ती, मार्कुस, लूक में आपके कहने के अनुसार।
है मार्क तो श्योर है।
मार्क श्योर हैं आप, और मत्ती, मत्ती में भी आप श्योर हैं, लूकस में?
मैथ्यू में भी है, श्योर है, लेकिन
लूकस में भी श्योर हैं, डाउटफुली श्योर हैं। ओके, आपका उत्तर सही है, तीसरा भी।
लेकिन
इन तीनों सुसमाचारों में ये घटना मिलती है और आपने भी इस राउंड के इस क्वेश्चन के तीनों उत्तर दे करके पूरे के पूरे बीस अंक हासिल किए हैं। आपको भी बहुत बहुत बधाई। और इस बजर राउंड का चौथा सवाल जो है वो है, आपके स्क्रीन पर फिर से एक बार एक तस्वीर आएगी, एक चित्र आएगा और उस चित्र से संबंधित प्रभु यीशु की कोई शिक्षा होगी। तो आपको उस चित्र को देखकर प्रभु की उस शिक्षा को बताना है कि ये कौन सी शिक्षा प्रभु ने इस पर्टिकुलर चीज को लेकर दी है। ठीक है, स्क्रीन पर आपके ये रहा वह तस्वीर जिसके बारे में प्रभु यीशु ने शिक्षा दी। एक बार फिर से बहुत जल्दी पहचाना सेंट मार्क ने, और हम पूछना चाहेंगे आपसे, ये फिग ट्री है, वेरी गुड।
ये फिग ट्री है।
अब फिग ट्री से संबंधित प्रभु यीशु को कोई शिक्षा बताइए।
हाँ, फिग ट्री को यीशु ने बताया कि इससे देखकर पहचानो कि कैसे आने वाले समय पर क्या होता है, और ये बताया। और बाद में बताया कि उसमें जो ये जो जक्कूस ने भी फिग ट्री के ऊपर चढ़ा था, और बाद में भी फिग ट्री के पास जो फल नहीं था उसमें भी फिग ट्री का सहारा लिया और कर्स किया उसको भी। ये फिग ट्री बाइबल में इसी तरह से वर्णित किया गया है।
ठीक है, आपने इसका सवाल का जवाब भी सही दिया है कि आपने पहले तो आइडेंटिफाई किया उस पिक्चर को कि वो फिग ट्री है, और प्रभु ने फिग ट्री से शिक्षा लेने के लिए, फिग को हिंदी में बोलते हैं अंजीर, तो अंजीर का पेड़, अंजीर के पेड़ से शिक्षा लेने के लिए प्रभु ने कहा कि आने वाले समय के बारे में, चिन्ह पहचानने के बारे में। हालांकि जो दूसरा आपने बोला ज़क्कईउस के बारे में, वो उसी परिवार का एक पेड़ है, लेकिन फिग नहीं है, वो सिकमोर है, गुलर का पेड़ है। हाँ, लेकिन आपका उत्तर सही है। तो आपको भी फिर से एक बार मिलते हैं पूरे के पूरे बीस पॉइंट्स। आपको बहुत बहुत बधाई। और बजर राउंड का अंतिम सवाल है ऑडियो सवाल। आपको एक छोटा सा ऑडियो क्लिप सुनाया जाएगा, आपको बताना है बोलने वाला कौन है, किसने कहा, who said this. Okay, and here we go.
देखो, ये तुम पर कितने अभियोग लगा रहे हैं। क्या इनका कोई उत्तर तुम्हारे पास नहीं है?
Okay, team John ने बजर दबाया है और आप बताएंगे हमें कि ये बोलने वाला कौन है।
पिलातुस।
Pilatus is correct answer and you get twenty points. Congratulations. And with this we end the buzzer round. और बजर राउंड के अंत में आरती से अनुरोध करता हूं कि वो हमें अब तक का स्कोर बता दें।
At the end of round three, Saint Matthew's seventy points, Saint Mark ninety-five points, Saint Luke minus twenty, and Saint John leads with one twenty points.
और इस एपिसोड का अंतिम राउंड जिसका नाम है ट्रिकी राउंड। ट्रिकी राउंड इसलिए है क्योंकि इसमें थोड़ा सा ट्रिक है। आपसे सवाल पूछा जाएगा, आपको उसका उत्तर देना है। आप उसका उत्तर देंगे तो आपको मिलेंगे बीस पॉइंट्स। यदि आपको उत्तर नहीं पता है तो आप उसको छोड़ सकते हैं, आपको कोई नुकसान नहीं। लेकिन छोड़ने पर आपको उसको पास करना है अपने किसी तीन साथियों में से किसी एक को। आप जिसको भी वो सवाल दोगे उसको उसका उत्तर जरूर देना है, और वो उत्तर देंगे, सही देंगे तो जो बीस आपको मिलने वाले थे वो बीस इनको मिल जाएंगे, गलत दिया तो उनके माइनस ट्वेंटी हो जाएंगे। और जब आप पास किए बिना जवाब देते हैं, जो भी जवाब दे रहे हैं, तो उनका माइनस ट्वेंटी हो जाएगा। ठीक है, आप किसी को भी पास कर सकते हैं। Suppose you are getting a question, आपको नहीं पता है, आपको उसको पास कर देना है अपने किसी भी कंपेनियन को, वो उसका उत्तर देंगे और उसका लाभ उन्हें मिलेगा, वे बीस पॉइंट कमाएंगे। लेकिन अपने निर्धारित समय में पास कर देना है। ठीक है, अपन थर्टी सेकंड तक उसको लेके बैठना नहीं है। थोड़ी देर विचार किया, समझ में नहीं आया तो बोलो मैं, आप बोल देंगे मार्क मैं जोन को पास करता हूँ, या मैथ्यू बोलेंगे मैं लूक के लिए पास करता हूँ, लूक उसका जवाब देंगे। ठीक है, तो हो सकता है आप बहुत बड़ी दया करेंगे टीम लूक के ऊपर, सब के सब इनको देंगे और वो सारा उत्तर दे दिया तो उनके पास अभी बीस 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 कितना चार बार हो जाएगा, अस्सी पॉइंट्स हो जाएंगे, तो ये भी आपके बराबर हो जाएंगे। देखते हैं कौन कितना चैरिटेबल है। तो पहला सवाल हम पूछेंगे टीम मैथ्यू से। टीम मैथ्यू, आपकी स्क्रीन पर आपका सवाल। संत पौलुस के दूसरे पत्र भेजे जाने के बाद उनके कौन से शिष्य कुरिन्थ गए और लोगों को पश्चाताप करते हुए पाया?
पास करना।
पास किसको करना है आप बोलिए, वो आप डिसाइड करेंगे। इधर इधर उधर, किनको?
मार्कुस का।
ओके, इन्होंने मार्क के लिए पास किया है, अब मार्क को इसका जवाब देना ही होगा। When Saint Paul wrote his second letter and he sent one particular disciple to Corinth, and that particular disciple found people repenting there. Who was that disciple of Saint Paul whom he sent? Mic में बोलिए।
Titus.
Okay, आपका जवाब है तीतस, आपने बोला, और हिंदी में करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है तीतुस, इंग्लिश में Titus. Your answer is correct और you get twenty points for this correct answer.
Thank you.
बहुत बहुत बधाई। और अगला सवाल आपके लिए ही है संत मार्क, आपका सवाल आपकी स्क्रीन पर कि संत पौलुस का जहाज किस द्वीप पर नष्ट हो गया?
On which island did the shipwreck take place? Answer करोगे तो माइनस है, पास करोगे तो कोई नुकसान नहीं। If you answer there will be minus, if you don't answer you pass.
माल्टा द्वीप।
माल्टा द्वीप पास करते तो नुकसान हो जाता, आपने अटेम्प्ट कर लिया, बहुत अच्छा हुआ। माल्टा द्वीप is correct answer. Malta island पे शिपरेक हुआ था उनका। बहुत बहुत बधाई, आपने इस राउंड के बीस बीस चालीस पॉइंट्स कमा लिए हैं। और अगले सवाल के लिए हम जा रहे हैं सेंट लूक की तरफ। सेंट लूक, आपकी स्क्रीन पर आपका सवाल है, बहुत ही सिंपल सवाल है, आप जरूर इसका उत्तर दे पाएंगे। और ये रहा आपका सवाल कि संत पौलुस किस वंश के थे? Saint Paul is from which lineage? Attempt कर सकते हैं, पास कर सकते हैं।
Pass.
किसको पास करना वो बोलना है।
Luke.
इधर John को पास कर रहे हैं, ठीक है।
John.
जॉन के लिए सवाल आता है, जॉन आप इसका उत्तर देंगे।
बिन्यामीन वंश।
बेन्यामीन वंशी संत पौलुस थे is correct answer and once again a big congrats to you. Okay, और अगला सवाल भी आपका ही है। आपके पास बहुत सारे पॉइंट्स हैं, आप इनको दे सकते हैं बीस पॉइंट्स।
जी।
देखते हैं। और ये आपका सवाल आपकी स्क्रीन पर, संत लूकस ने प्रेरित चरित किसके लिए लिखा, किसको एड्रेस किया?
थियोफिलुस।
थियोफिलुस। आपने चैरिटी नहीं की, आपने इनको नहीं दिया, आपको सही उत्तर पता था इसलिए आपने बोल दिया। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। आपने इस पूरे एपिसोड में बहुत ही अच्छा खेला है और ये आंसर करेक्ट है। थियोफिलुस के लिए संत पेत्रुस ने प्रेरित चरित एड्रेस किया था और इसके लिए आपको मिलते हैं बीस पॉइंट्स। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड यहाँ समाप्त होता है। तो इस एपिसोड के अंत में मैं मिसेस स्टेवी को यहाँ पर मंच पे बुलाता हूँ कि वे आएं और हमारे दर्शकों को और हमारे प्रतिभागियों को अपना स्कोर बताएं।
सो, आज का हमारा ये एपिसोड वाकई बहुत ही एक्साइटिंग, बहुत ही थ्रिलिंग था एंड हमारी टीम्स ने इतना उम्दा परफॉर्म किया है, इतना बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है that it was a treat to watch. And I am here with the final scores of our teams. So are you all excited to listen to your final scores?
Yes yes.
Okay, so let's start with Team Matthew. Auntie, you played really well and your final score is seventy points.
Thank you. Thank you.
Our next team, Saint Mark, and your final score is one hundred thirty-five points. Congratulations. Please give them a big round of applause. And Team Luke is uh, below zero, that is minus twenty. I am sorry to say that. And we have the winner for today, and it is Team John with a remarkable performance of one hundred sixty points. So big round of applause for Mister Alok Kumar Paul, and kudos to you. आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर पता था and we are really inspired. I am sure हमारे व्यूअर्स भी उतने ही इंस्पायर्ड होंगे आपके क्वेश्चंस का आंसर सुन के। सो, इसी के साथ आज के बाइबल वचन के साथ मैं इस एपिसोड का अंत करना चाहूंगी। भजन संहिता अध्याय दो वाक्यांश बारह, धन्य है वे जिनका भरोसा प्रभु पर है। तो अगर आपका भरोसा प्रभु पर है तो मान लीजिए कि प्रभु आपको धन्य समझते हैं, और अगर नहीं है तो उसके वचन को पढ़िए, उसे जानिए और दूसरों के साथ साझा करिए। Keep praying, keep shining.